जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे दोस्तों। दोस्तों, मनुष्य का मन इच्छाओं का भंडार होता है। मन में इच्छाओं और मनोकामना की कोई सीमा नहीं होती, लेकिन हर व्यक्ति के मन में एक ऐसी इच्छा ज़रूर होती है जिसे वो अपने जीवन में ज़रूर पूरा करना चाहता है। किसी भी इच्छा को पूरा करने के लिए सबसे ज़रूरी होता है उसे पाने के लिए निरंतर प्रयास करना। लेकिन कई बार व्यक्ति लगातार प्रयास करता है और परिश्रम भी करता है, लेकिन उसके बावजूद उसकी इच्छा पूरी नहीं होती, तो वो बहुत ही निराश हो जाता है। ज्योतिष में माना जाता है कि व्यक्ति के कर्म के साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए ज्योतिष में कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें करने से आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है। अगर आपके मन में बहुत दिनों से कोई इच्छा है जिसे आप पूरा नहीं कर पा रहे, तो प्रयास करने के साथ इन उपायों को भी ज़रूर करें। इच्छा पूर्ति के लिए ये उपाय बहुत ही कारगर माने जाते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी है तो इसे अंत तक ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक तो करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें और अपने दोस्त मित्रों और रिश्तेदारों को भी ये वीडियो शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, अब हम आपके लिए बात कर लेते हैं उपायों की कि अगर आपके मन में कोई गुप्त इच्छा है तो उसे पूरा करने के लिए हम क्या उपाय कर सकते हैं। अगर आप अपनी मनोकामना पूरी करना चाहते हैं तो तिल का तेल और सिंदूर मिला लें और तिल एक आप तिल का तेल लें और उसमें सिंदूर मिला लें। अब एक जटा वाला नारियल लेकर पूरे नारियल को सिंदूर से रंग दें। इसके बाद धीमे स्वर में लगभग पंद्रह मिनट तक इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम ईम ह्रीम क्लीम ह्रीम ईम ओम। इस मंत्र के जाप के बाद माँ अम्बे से अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें। इस तरह से आप लगातार सात दिन तक रोज इस मंत्र का जाप करें। सातवें दिन मंत्र जाप के बाद इस नारियल को बहते हुए जल में बहा दें।
इसके बाद किसी कन्या को मिठाई और दक्षिणा दें। इच्छा पूर्ति के लिए ये उपाय बहुत ही कारगर माना जाता है। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई इच्छा है जो पूरी नहीं हो रही तो इस उपाय को ज़रूर कीजिए। यकीन मानिए आपको पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेगा। अब दूसरे उपाय की बात कर लें तो अगर आपके मन में बहुत दिनों से कोई मनोकामना है जो पूरी नहीं हो रही तो किसी दिन प्रातः काल उठकर स्नान आदि करने के पश्चात किसी शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव को गौरी शंकर रुद्राक्ष अर्पित करें। इसके अलावा इच्छा पूर्ति के लिए किसी शिव मंदिर में जाकर 21 बिल्व पत्र यानी बेल पत्र लें और उन सभी बेल पत्रों पर सफ़ेद चंदन की बिंदी लगाएं। इसके बाद अपनी मनोकामना पूरी करने की प्रार्थना करते हुए शिवलिंग पर इसे अर्पित करें। ये दोनों ही उपाय बहुत ही कारगर माने जाते हैं। इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन अगर सोमवार को करेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों, अब तीसरे उपाय की बात कर लें तो आप एक बरगद यानी बड़ का पत्ता लेकर उसे अपने ऊपर आप आप उस बड़ के पत्ते को लें और उसके ऊपर अपनी मनोकामना लिखकर बहते हुए जल की धारा में बहा दें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से जल्दी ही मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, ये उपाय बहुत सरल है, इसे हर कोई कर सकता है, लेकिन इन उपायों को करते समय आप कोई भी उपाय अगर करते हैं तो मन में दृढ़ विश्वास और पवित्रता होनी चाहिए और साथ ही सात्विकता होनी चाहिए। अगर विश्वास के साथ अगर आप कोई भी कोई भी उपाय करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट उसका फल ज़रूर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये था आपकी इच्छा पूर्ति के उपाय की, तो ज़रूर करें, इसका लाभ आपको ज़रूर मिलेगा। और कमेंट बॉक्स पर हमें ये बताएं कि आपको इस उपाय का क्या लाभ हुआ। तो दोस्तों, अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।